नमस्कार दोस्तों, आज का क्वेश्चन हमारे पास है question number thirty one, L S coupling the two non equivalent P electrons. तो दो नॉन इक्विवेलेंट पी इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। अब देखो, यदि आपको ध्यान हो ना, इससे पहले हमने क्वेश्चन किया था जिसमें इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स थे, तो वहाँ पे इवन रूल लगाया था, लेकिन ये क्या है नॉन इक्विवेलेंट, तो यहाँ पे इवन रूल की कोई आवश्यकता ही नहीं है। सिंपल सी सीधे तरीके से हम निकालेंगे, बहुत आसान है। अब देखो पी के लिए क्या होगा, एल का वैल्यू ऑर्बिटल क्या होगा, वन ही तो होगा, एल टू भी वन होगा, ठीक है। तो इससे हम इस ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम कितना निकालेंगे, मिनिमम वैल्यू कितना आएगा, वन माइनस वन कितना करेगा, जीरो। मैक्सिमम वैल्यू कितना आएगा, दो। अब देखो जीरो में एक जोड़ दो वन, इसमें मैक्सिमम तक पहुंच गए, ठीक है। तो एस वन कितना होगा, one upon two, S two कितना होगा, वन अपॉन टू, ठीक है। स्पिन एंगुलर मोमेंटम कितना आएगा मेरे पास, मिनिमम वैल्यू जीरो आएगी, मैक्सिमम वैल्यू वन आएगी, ठीक है। और जो मल्टीप्लिसिटी होगी हमारे पास वो कितना आएगा, ठीक है, ये जीरो रखेंगे यहाँ पे तो ये वन आ जाएगा, ठीक है ना, when S is equal to zero, ठीक है। और तीन आएगा कब, when S is equal to one. कोई डाउट है? अब देखो ये क्वेश्चन है ना जो बहुत आसान है। देखो S zero one upon two आया है मेरे पास, हमें ये दो चीज़ें चाहिए बस, और एल क्या है, जीरो वन टू है, इनकी मदद से मेरे को जे निकालना है, ठीक है ना। तो देखो, तो एक काम करते हैं हम, एस जीरो लिखा, एल हमें कितना लेना है, जीरो लेना है, वन लेना है, टू लेना है, और इसकी मदद से हमें निकालना है जे। तो जे यहाँ कितना आ जाएगा, जीरो, यहाँ पे कितना आएगा वन, यहाँ पे कितना आएगा टू। अब यहाँ पे देखो स्पेक्ट्रल टर्म्स निकालनी है, तो स्पेक्ट्रल टर्म्स कैसे निकालेंगे, बहुत ज़्यादा आसान है। मल्टीप्लिसिटी इस केस में कितना आएगा, वन आएगा ना। देखो ये कितना होगा, ये होगा एस, एल एस है, ये कितना होगा यहाँ पी, और एल टू का मतलब होगा डी, जे कितना है जीरो, यहाँ कितना है वन, ये कितना है टू, मल्टीप्लिसिटी कितनी आएगी वन वन वन। जब एस जीरो होता है मल्टीप्लिसिटी वन ही तो होती है, समझ में आया। तो ये हमने ऑलरेडी निकाल लिया। अब देखो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है तो आप यहाँ से भी अपना उत्तर देख सकते हैं। One S zero, one P one और वन डी टू है किसी में, वन एस वन पी, देखो जे तो यहाँ पे कहीं दिख, दिख नहीं रहा है ना, तो one S one P one D, तो one S one one P one D, one S one P one D, तो दो तीन में है तो हमें पूरा निकालना होगा, तो कोई बात नहीं निकाल लेते हैं, ठीक है। अब हमें देखो क्या करना है, एस का वैल्यू मैं इसको नीचे करता हूँ थोड़ा, देखो अब यदि हम क्या करते हैं, एस का वैल्यू वन ले लेते हैं, वही एल कितना लेना, जीरो वन टू। इस स्थिति में जे कितना आएगा यहाँ से, तो वन आ जाएगा। एस वन हो और एल भी वन हो तो जे कितना आएगा, मिनिमम वैल्यू तो जीरो होगी, मैक्सिमम वैल्यू दो होगी, एक बीच में भी आएगा। एस वन हो और एल टू को हो, एल कितना टू, तो मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी वन, मैक्सिमम वैल्यू कितनी आएगी तीन। समझ में आया? ऐसे एल जीरो वन टू है तो ये हो जाएगा एस पी डी, यहाँ पे वन है जे, तो ये जीरो वन टू, ये वन टू थ्री है ना। अब मल्टीप्लिसिटी कितनी आएगी यहाँ पे तीन। समझ में आया? तो ये मेरे पास हो गई मेरी सारी स्पेक्ट्रल टर्म्स जो हमसे क्वेश्चन ने पूछी थी, ठीक है ना। तो one S one P one D, three S three P three D, three S one, देखो one S one P one D, three S three P three D, तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर, ऑप्शन नंबर हो गया फोर्थ, ठीक है। तो बहुत आसान है निकालना, थ्योरी में भी ये चीज़ें मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ आप लोगों को, तो थ्योरी ध्यान से पढ़ोगे तो कर पाओगे। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन में, तब तक के लिए नमस्कार।